मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है मंगलवार यानी कि 19 मई 2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि। द्वादशी तिथि आज शाम के पाँच बजकर पैंतीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद त्रयोदशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र रहने वाला है रेवती। रेवती नक्षत्र आज रात के आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद अश्विनी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज ऐसा कुछ नहीं है। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, सभी मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो क्या करें, डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाके आज का पंचांग विस्तार से देख सकते हैं। मित्रों आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, भाग्यवर्धक उपाय, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा तथा राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहें और संपूर्ण राशिफल का लाभ उठावें। अगर आपको हमारा आज का ये राशिफल का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में जय माता दी लिखें। अगर आपके कुछ सुझाव हों तो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर निश्चित तौर पर बताएं। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नज़र डाल लेते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज सूर्य, बुध, शुक्र तीनों एक साथ वृष राशि में, राहु मिथुन राशि में, केतु धनु राशि में, गुरु शनि दोनों एक साथ मकर राशि में, मंगल कुंभ राशि में, चंद्रमा मीन राशि में उपलब्ध है। तो इन्हीं सभी ग्रहों की जो भी स्थिति बनेगी उसे हम इस राशिफल के वीडियो में जानेंगे। तो आइए अब बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन मेष राशि वालों के लिए थोड़ा खर्चीला रह सकता है और धार्मिक कार्य और मांगलिक कार्यों पर भी खर्चे आपके हो सकते हैं। साथ ही आपको दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। प्रसन्नता में आपकी वृद्धि रहेगी, पूरे दिन प्रसन्न रहेंगे, खुश रहेंगे। आत्मसम्मान से भी आपका दिन आज भरा हुआ रहेगा। जहां कहीं भी जाते हैं आपको मान सम्मान की प्राप्ति वहां पे होगी। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार करने वाले जातक आज थोड़ा संभल कर रहे हैं। अनावश्यक खर्च आपके हो सकते हैं, फिजूल खर्च आपके हो सकते हैं, जिससे आपका व्यापार प्रभावित हो सकता है। तो अपने बढ़ते हुए खर्च पे नियंत्रण जरूर रखें। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। माँ सरस्वती का स्मरण करें और मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका मध्यम रहने वाला है। गैस संबंधित समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है।
तो अपने खान पान पे ज़रूर ध्यान रखें। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। विवाह के लिए प्रस्ताव आ सकते हैं, जो भी विवाह योग्य जातक या जातिका हैं उनके लिए नए संबंधों की शुरुआत हो सकती है। कोई प्रेमी या प्रेमिका मिल सकता है, इस तरह से नए संबंध का शुरुआत भी हो सकता है। आज के दिन नींबू अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है। आज आपकी कई प्रकार की इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है। अपने से बड़े माता पिता या बड़े भाई बहनों की कृपा आपको प्राप्त होगी। मान सम्मान भी मिलेगा। आपके प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। ऑफिस में, सगे संबंधियों में, मित्रों में, जहां कहीं भी आप जाएंगे आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। आज का दिन आपके लिए कुल मिलाकर शुभ रहने वाला है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो वृष राशि वालों के लिए आज अचानक धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। मकान और घर, इनकी तलाश जिन जातकों को है उनकी तलाश पूरी हो सकती है। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन लाभदायक रहने वाला है। आपके लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं। अगर आज के दिन कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी आज का दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। आज आपका मन और शरीर दोनों स्वस्थ रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। रिश्तों में नई शुरुआत हो सकती है। आज के दिन दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भगवा रंग। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन रुके हुए कार्य को, फंसे हुए कार्य को बनाने वाला दिन है। जितने भी आपके ऐसे रुके हुए फंसे हुए कार्य हैं उन सबको खत्म करने की कोशिश करें। आज उनको खत्म करने में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। मान सम्मान में वृद्धि होगी। पिता का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा। आपकी कुंडली से आपके संतान को सफलता की प्राप्ति होगी और उनके कार्य भी बढ़ेंगे। साथ ही अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। इस गुस्से की वजह से आपके और लोगों से आज संबंध बिगड़ सकते हैं। लड़ाई झगड़े की संभावना बन रही है। उत्तम यही रहेगा, अपने आप पर ही नियंत्रण रखें, किसी से भी लड़ाई झगड़ा करने से बचें। बात करें व्यापार और धन की, तो व्यापार में आज आपको हानि हो सकती है। व्यर्थ के खर्चे और फिजूल खर्चे से आपको बचना चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन खर्चीला रह सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए मध्यम रहने वाला है। आज के दिन किसी प्रकार की मानसिक परेशानी या किसी प्रकार की चिंता आपको रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन सामान्य से कम रहने वाला है। जीवन साथी से वाद विवाद आपके हो सकते हैं, तो आपसी सामंजस्य आपको बनाकर रखना होगा।
बात करेंगे आज के शुभ खाद्य की, तो आज अगर ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कर्क राशि वालों के लिए आज के दिन आध्यात्मिक दृष्टि से बढ़िया रहने वाला है। आपका भगवान की पूजा पाठ में, धार्मिक कार्यों में आज मन लगा रहेगा। अपने से बड़े गुरुजनों का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। कहीं तीर्थ यात्रा पर जाने के योग किन्हीं किन्हीं जातकों के बन सकते हैं या किसी मंदिर में जाने के योग बन सकते हैं, जहां जाके आपको अच्छा भी लगेगा। साथ ही अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। आपके बड़े भाई बहनों का सहयोग आज आपको करियर में प्राप्त हो सकता है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आपके भाग्य में वृद्धि होगी, आय के स्रोत भी बढ़ेंगे, व्यापार में लाभ होगा, बड़े भाई बहनों की कृपा भी आपको प्राप्त होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। सफलता की प्राप्ति आपको होगी। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी आज सफलता मिल सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए भी आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। आज के दिन अगर बादाम अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ी चिंता लेकर आ सकता है। अपने संतान का बिल्कुल ध्यान रखें। संतान की तरफ से भी आपको चिंता हो सकती है, किसी अन्य प्रकार से भी चिंता हो सकती है। आपके अधीनस्थ कर्मचारी और नौकरों का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है, लेकिन हिम्मत और पराक्रम बना हुआ रहेगा, ये अच्छी बात आपके लिए आज है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी उन्नतिदायक रहने वाला है। आपकी उन्नति हो सकती है, आपके आय के नए स्रोत बनेंगे, साथ ही व्यापार में भी आपको लाभ होगा। पैतृक संपत्ति का लाभ आपको मिल सकता है, किसी प्रकार से डूबा हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त हो सकता है। छोटे भाई बहनों से सहयोग और लाभ भी आपको आज मिलेगा। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थियों की एकाग्रता में आज कमी आ सकती है। कैरियर में भी संघर्ष के योग बन रहे हैं, संघर्ष के पश्चात सफलता मिलने के योग भी बन रहे हैं। बात करेंगे स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन सामान्य भी रहने वाला है। आज के दिन का चुकंदर अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। बात करें कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन प्रसन्नता से भरा हुआ रहने वाला है। आज दिन भर में आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। परिवारजनों और सगे संबंधियों में आपस में प्रेम और सद्भाव बना रहेगा। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा। सरकारी कार्यों से आपको लाभ भी मिलेगा। आज किसी प्रियजन से आपकी मुलाकात संभव है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज पार्टनरशिप के माध्यम से व्यापार में लाभ हो सकता है। ससुराल के पक्ष से भी कुछ धन की प्राप्ति आपको हो सकती है। भूमि, प्रॉपर्टी और संतान के सुख में आपको वृद्धि होगी।
आपके व्यक्तिगत सुख में भी आज वृद्धि हो सकती है, साथ ही साथ आपकी आय में भी बढ़ोतरी होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। मेहनत करें, उसका फल आपको निश्चित तौर पर मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ती हुई आपको नजर आएगी। जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बनेंगे। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर जौ या जौ से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग खाकी कलर। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप तुला राशि के जातकों के व्यक्तित्व में आज निखार आ सकता है। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी भी हो सकती है। आज के दिन अपने व्यक्तित्व पर विशेष तौर पर ध्यान दें। आज के दिन अपने गुस्से पर भी नियंत्रण रखें। किसी से वाद विवाद में तो बिल्कुल भी ना पड़ें। पड़ोसियों तथा छोटे भाई बहनों से मधुर संबंध बनाने का प्रयास करें। घर से जब भी बाहर निकलें तो अपने वाहन को नियंत्रण में चलाएं, धीरे चलाएं। लड़ाई झगड़े के साथ साथ दुर्घटना के भी योग बन रहे हैं तो आपको थोड़ा संभल कर रहना चाहिए। कुछ शुभ खाद्य जो है आज का वो खाकर ही घर से बाहर निकलें, ताकि घर से बाहर आपको लड़ाई झगड़े या दुर्घटना का सामना ना करना पड़े। बात करें व्यापार और धन की, तो आय की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य से थोड़ा कम रहेगा। मन चंचल बना रहेगा, एकाग्रचित हो नहीं पाएंगे पढ़ाई पर, फिर भी आपको पढ़ाई में मेहनत करना होगा, सफलता इसी से मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां आ सकती है, किसी प्रकार की चिंता आज आपको रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो जीवन साथी से सामंजस्य आज बना के रखने का प्रयास करें। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप वृश्चिक राशि वालों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। आध्यात्मिक सुख मिलेगा आपको, पूजा पाठ में, धार्मिक कार्यों में मन आपका लगा रहेगा। भगवान की कृपा भी बनी रहेगी। सरकारी ऑफिस से संबंधित कार्य आपका सफल रहने वाले हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो धन प्राप्ति के नए अवसर आपको मिल सकते हैं। व्यापार में भी लाभ होगा। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग, जो भी साथ में आपके काम करते हैं, ऐसे लोगों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। माँ सरस्वती की कृपा आप पर बनी रहेगी। मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें, आपको फायदा होगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन गैस संबंधित समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है। तो बाहर के खाने से तो बिल्कुल भी बचें, मसालेदार खाने से बचें।
प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन ठीक ठाक कहा जा सकता है। जीवन साथी के मन में विश्वास बढ़ाने की कोशिश करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन सेब अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप धनुराशि वालों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। आपके प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जहां कहीं भी जाएंगे आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला किसी प्रकार का सकारात्मक योजना बनाएंगे। आने वाले दिनों के लिए कुछ योजना सोचते हैं आप तो उस पर अमल भी करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो सभी प्रकार की भौतिक सुख सुविधा की चीज़ें जो हैं, जैसे मकान, भूमि, वाहन, इन सब का उपभोग आप अच्छे से कर पाएंगे। माता के सुख में वृद्धि होगी। जो भी कार्य आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं उसमें आपकी रुचि बनी रहेगी, जिसके फलस्वरूप उस कार्य में आपको सफलता की प्राप्ति भी होगी। आर्थिक दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। व्यापार में लाभ होने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। अपने लक्ष्य को साधने के लिए विशेष रणनीति बनाएं, इससे आपको फायदा होगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन आपकी मानसिक शांति भी अस्थिर रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी से आपसी सामंजस्य भी बना के रखने का प्रयास करें। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मकर राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आपको परिवारजनों का पूरा साथ मिलेगा, खास करके छोटे भाई बहनों से। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही आज के दिन आपके लिए यात्रा के योग भी बन रहे हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। पिता का भी भरपूर सहयोग आपको मिल सकता है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो मकर राशि के जो जातक भौतिक सुख सुविधाओं की चीजें बेचते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, मोबाइल फोन, फ्रिज, कपड़े इत्यादि, उनके लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। उनके व्यापार में वृद्धि होगी। कहीं अगर आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे जरूर मांगें, वहां से पैसे आपको आज मिल सकते हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, उसका पूरा फल आपको निश्चित तौर पर मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी के साथ कुछ खाली समय व्यतीत करें, इससे आपके संबंध और भी ज़्यादा बेहतर होंगे। आज के दिन अगर बादाम अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग रानी कलर।
बात करें कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। तरह तरह के स्वादिष्ट भोजन और मिठाइयाँ खाने के योग आपके लिए बन रहे हैं। परिवार में तथा रिश्तेदारों में आपसी सामंजस्य भी बना रहेगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आपके बचत में वृद्धि होगी, व्यापार में लाभ भी होगा। बैंक बैलेंस और बचत आपकी बढ़ती हुई नजर आ रही है। आज आपके लिए वस्त्र, आभूषण और रत्न खरीदने के योग भी बन रहे हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको अपेक्षाकृत ज़्यादा मेहनत भी करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है। किसी प्रकार की चिंता रह सकती है, साथ ही अनिद्रा का सामना भी आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का बिल्कुल ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। जीवन साथी से आज दिन भर में कुछ अनबन होने की संभावना बन रही है, तो आपसी सामंजस्य आपको बना के रखना होगा। आज के दिन अगर ऑरेंज यानी कि संतरा खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग बैंगनी रंग। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मीन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत ही सकारात्मक रहने वाला है। आज के दिन अपने पराक्रम के बल पर, मेहनत के बल पर अपनी आय में आप बढ़ोतरी कर पाएंगे। यात्रा के भी योग आपके लिए बन रहे हैं और यात्रा कैसी रहने वाली है, आपकी शुभ रहने वाली है। व्यापार के लिए, जीवन जीने के लिए आपको आज नए सहयोगी भी मिल सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापारियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। आपके लिए आज अच्छे सहयोग भी बन रहे हैं। आज के दिन कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जानें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थियों का निंद्रा ज़्यादा आ सकती है, तो अपनी निंद्रा पर नियंत्रण रखें, अपने पढ़ाई पर पूरा का पूरा ध्यान लगाएं। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। आज नए संबंधों की शुरुआत आपके लिए हो सकती है। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भगवा रंग। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक। इस समय में कुछ भी नया कार्य आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के तीन बजकर उन्नीस मिनट से लेकर चार बजकर उनसठ मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ ना करें और सफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल रहने वाला है उत्तर दिशा में। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का रहने वाला गुड़। गुड़ खाकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे। तो तो ये था आज के संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहें Dharma Shiksha. जय माता दी।